तो भी मार्किट में एक नया ज्यान आया है by one and only कंगना दीदी जी हाँ कंगना दीदी का ये कहना है recent वीडियो में कि देश के पहले प्रधान मंत्री नहरू नहीं थे देश के पहले प्रधान मंत्री थे सुभाश चंद्र बोज और नेता जी वेता जी भी नहीं सुभाश चं कि मुझे ऐसा लग रहा है क्यों पता नहीं कि मोदी जी को उनका अगला शायद एजुकेशन मिनिस्टर मिल चुका है कंगना रनौत के अंदर देखे इसको मतलब जब आप किसी कचरे के सामने ऐसा कचरा फेको अपने दिमाग का कि वो भी चकित हो जाए कि भाई ये क्या बोल रही हो दीदी मतलब सामने बैठे यू नविका कुमार भी कह रही है कि वो तो पहले प्राइम मिनिस्टर थे ही नहीं मतलब नविका कुमार भी कंगना रनौत को आईना दिखा रही है कितने बुरे दिन आ गए है वैसे कंगना रनौत जो है शायद कुछ confusion में पढ़ चुकी है शायद इस photo को देखकर वो नरेंदर मोधी को सुभाष चंदर बोस समझ के बैठ चुकी और इन ही कोई शायद देश का पहला प्रधान मंत्री मान रही है भाई कंगना रनौत के IQ लेविल को देखने के बाद इस डंबनेस को देखने के बाद मुझे अनन्या पांडे भी बहुत जादा स्मार्ट आइंस्टाइन की बच्ची लग रही है इनफाक्ट निर्मला ताई जो किसी बात का कोई सेंस नहीं बना पाती वो भी इनके सामने मुझे 100 टाइम सेंसिबल लग रही है सेंसिबल प्रो मैक्स लेकिन कंगना दीदी सिर्फ यही पर नहीं रुखती है आने वाले टाइम में मोधी कैबिनेट की होने वाली एजुकेशन मिनिस्टर आगे ये भी कहती है कि सर्दार वल्लब भाई पटेल जो है वो प्रदानमंत्री इसलिए नहीं बने क्योंकि वो जो है उनको इंग्लिश बोलनी नहीं आती थी मतलब नविका कुमार भी सोच रहे है चुप हो जा बहन चुप हो जा और कितनी किरकीरी कराएगी हमारे मोधी जी की जी नहीं बने कुँकि अंग्लिश नहीं आते थी 1910 में सरदार वल्लब हाई पटेल थी में चूप तीन साल के लिए इंग्लेंट पढाई करने वे जब उनको इंग्लिस नहीं आती थी तो वहांपर क्या शूप घुजराथी में पढाई करने का काम कर रहे है मतलब दीदी कहीं जाने से पहले एक बेसिक सा Google का सर्च कर लिया करो हां मैं जानता हूं कि वाटसाइप पे रोज सुब ऐसी बाते आती है बीजेपी आईटी से रोज वाटसाइप पे ऐसा ज्यान पेलता है और ऐसे ही वाटसाइप यूनिवरस्टी के बच्चे निकलते हैं और कहते हैं कि पापा ने इसराइल की वर रुकवा दी लेकिन वहिया सच्चाई कुछ और है Google कर लो दीदी Google वैसे एक बात तो है यहां पर कि कंगना रनौत जैसे लोगों को बहुत भाव मिलता है और इसलिए भाव मिलता है क्योंकि कंगना रनौत जो है यह पॉलिटिक्स भी जा रहा है इसलिए अभी भी इस तरीके के आर्टिस्टों को बार बार बोलाया जाते है अपने न्यूस शोज में क्योंकि इन लोगों का सोसाइटी के ओपर बहुत बड़ा इंपक्ट रहता है अपने आर्ट के बदॉलत जाए फिल्में हो म्यूजिक हो या फिर स्टैं पती जब तक पांसों किनी मिल्ती रिश्व ठोरों की तर्शीव नहीं हिलती पाइला है सरकती को डील नहीं होती दुनिया रॉच जाती गोंन मीदूच आती जो इनसा लों से सरक्वरपाती तो का है होटों की जरूरहत पढती आए थे बंदा बंदा चोर जोके दिल मांके मोर बांदर आउडी ते लोग कवडी कवडी ते कुटे लाल बगती ते असी तूसी चवणी दे तो भाई राहूल कालरा ने यहाँ पर काफी मत्सा गाना बनाया in fact, काफी इन्हों ने यह पर सटायर भी यूज किया अपने गाने में मतलब उसी तरीके से हमारे सिस्टम के दोगलेपन को सामने रखे है जिस तरीके से हम यह पर अपनी वीडियो में रखने का काम करते हैं मैं राहूल कालरा मैंने गाना बनाया है भारत के भृष्टाचारी और उसके बारे में आपसे बात करना चाहिए यहां इंसानों की भीड में इंसानिया जूनना कभी-कभी मुश्किल हो जाए इस इस दे मैटर ऑफ कॉमन सेंस इतनी कॉमन होती नहीं है हम भात करते हैं कि भृष्टाचार नहीं होना चाहिए अगर हमारे अंदर है तो ही हमारे से नहीं हूरे नहीं हमारे जैसा मैंने शुरुआप बताया था कि आर्टिस्टों का बहुत बड़ा इंपक्ट पड़ता है पूरी सुसाइटी के ओपर वोटर्स को इंफ्लूएंस करने के ओपर तो इसे में मैं तो सिर्फ यही चाहूंगा कि आर ऐसे आर्टेस्टों को और जादा बढ़ावा मिले इसलिए नीचे डिस्रिप्शन में इनके चैनल का इनके गाने का लिंक है जाक मतलब कोई काम नहीं था अमेठी में वायनाड भी पहुंच चुके हैं वायनाड में जो बीजेपी का वहां प्रत्याशी है उसके लिए रोड शोस करे जा रहे है यह दिखाया जा रहा है कि राहूल गांदी को मैंने अमेठी से भगा दिया लेकिन अब वायनाड से भी भग इस रोड शो में दिखाने की कोशिश करी गई थी कि स्वृती इरानी वायनाड में भी बहुत जलवा मचा रही है एकदम वायनाड में भी बवाल ला करके रख दिया लेकिन सामने से दिखाई दे रहा है भाईया कैमरा मैंन से बोलो कि एंगल चेंज करके वीडियो रिकॉर करें सामने की सड़क पूरी तरीके से खाली है आपके स्क्रीन पर इस ताइब पर फिर से चल भी रही होगी खाली सड़कों के ओपर कौन सा रोड शोव करने की आदत है भाई इसा एकर खाली सड़कों के ऊपर रोड शोव करना है तो Expressway की ओपर निकल जाओना वह भी पूर करना चाहूंगा और बात करना चाहूंगा रीसेंटली हमने देखा कि बॉक्सर विजेंद्र सिंग इन्होंने कॉंग्रेस चोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए और एक दिन पहले तक धुरूव राठी के ये ट्वीट को रिट्वीट कर रहे थे लाइक कर रहे थे उनको अ सबस्यादा मज़दार मुझे लगा विजेंदर सिंग का यहां पर भाना मैं सो करके उठा और मेरी एकदम से आत्मा जागए इसलिए में बीजेपी में चला गया उसके बाद फिर में एकदम उठा तो मेरे को लगा कि नहीं यार आप गल्थ कर रहे हैं आप गल्थ प्लेट चले जाओ कहीं और यह कैसा सा बहाना है कि मतलब मैं आज रात को सोया और सोने के बाद जब मैं उठा तो मुझे लगा कि मैं गरत लोगों के साथ हूं मुझे सही जगह पर जाना चाहिए बहाना तो सोच समझ के बोल लिया कर भाई मोटी बुद्धी का इंसान है किसी पे भ समझा दी कितने ट्रिलियन में जीरो होते हैं संबित पात्रा का पूरी तरीके से प्रवक्ताई का करियर खतम करके इन्होंने रख दिया और उसके बाद क्या हुआ पता चल रहा है कि महाशे जो हैं अब संबित पात्रा की प्रेस कॉन्फरेंसे में दरिया बिचाने के लिए बीजेपी में चले गए हैं ठीक पहले क्या कारण रहा है डॉक्टर मनमोन सेंग जी पीवी नरसीमा राव साब ने देश को दिया आज पार्टी उसी चीज़ों का विरोत करती है हम देश में वेल्थ क्रियेटर्स का सुबे शाम गालियां देते हैं उनको जो बिजनस करके गोजगार उत्पन करते हैं उनको गालियां देते हैं जिस वी निवेश को कॉंग्रेस पार्टी लाई उस वी निवेश का आज विरोत किया जा रहा है तो मैं इन चीजों से शुक्द था मैंने पार्टी के प्लेटफॉर्म पे भी यह कई जगा बात उठाई और मेरे विस् बेनिफिट्स के लिए इन लोगों की कोई आइडियोलोजी नहीं है इनकी सिर्फ एक ही आइडियोलोजी है जनता को डैश बनाना एथे बंदा बंदा चोड लेकिन मुझे तो उन भक्तों के ओपर भी तरस आता है जो सुबह दिन रात इन लोगों को गालिया आ देते हैं ज अब बोली तो बहुत सारे राइट विंगर्स को मिर्चिया लग गए लेकिन यह सच है अपने स्क्रीन पर देखें इसको बोलता हिंदुस्तान का यूट्यूब चैनल और इंस्टाग्राम जो अकाउंट है उसको इस टाइम पर बंद कर दिया गया कल दिन की अपडेट निक अब जहां पर इक तरफ बहुत से गोधी मीडिया के चैनल्स है जो सुबह दिन रात यूट्यूब पर अपने शोज डाल डाल के हिंदु मुसल्मान के बीच में जहर घोलते रहते हैं उनके ओपर कोई अक्शन नहीं लिया जाता लेकिन बाइस तरीके से कैसे यहां पर अक् वाइल हिच हाइकिंग इन यूरोप इन फोसिस पाउंडर नारायन मूर्ती 120 घंटे के लिए मैं भूका रहा जब मैं हिच हाइकिंग कर रहा था मैं तो अपना चमच खुद कैरी करती हूं मैं तो बहुत गरीब हूं मैं तो बहुत अनाथ हूं भया बंद करो मतलब मिल गया तुमारी बीवी को यहां पर राजसभा का टेकट अब तुमारे को क्या मोदी जी की जगा घेरनी है और यह जो इतनी बड़ी-बड़ी बाते करते हैं सुबह से शाम तक सिंप्लिसिटी की बाते करते हैं इन्होंने थोड़े दिन पहले अपने पोते को करोड़ों रुपे क शेर दियें चार महिने के पोते को इसी के साथ इस वीडियो को यही खतम करना चाहूंगा अब आपका इस ख़बर के उपर क्या रियाक्शन है इसके अलावा इन सारी खबरों के उपर कंगना दीदी के दिमाग के उपर आपका क्या रियाक्शन है यह नीचे कॉमेंट तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना बाई बाई